Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे DREAM11 TRINIDAD T10 BLAST की, जो कि मैच होने वाला है ऐसे कॉकरीवो कावालाइस वर्सेस स्कारलेट आइबिस स्कॉचर्स के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से स्मॉल लीग में लेके जा सकते हैं, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ग्रैंड लीग में लेके जा सकते हैं, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कैप्टनशिप और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा, उसके बारे में बात कर लेंगे। पिच रिपोर्ट देख लेते हैं एक बार और लास्ट में हमारी फैंटासी टीम देख लेते हैं एक बार कि कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से अवॉइड करके जा सकते हैं। ये सारी डिटेल्स इस वीडियो में कवर करेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच की, तो ये मैच रात को 12 बजे खेला जाएगा। सॉरी, यहाँ से थोड़ी बहुत कन्फ्यूजन थी, तो यहाँ से ए एम कर लेना, यहाँ से बारह बारह बजकर रात को ए एम को स्टार्ट होगा। बाकी पिच रिपोर्ट की बात करें तो यहाँ से बॉलिंग के लिए काफ़ी अच्छी पिच रहने वाली है। ज़्यादा रन्स बनते नहीं, हालांकि कल एक मैच के अंदर 145 रन का स्कोर जरूर बन गया था, लेकिन ज़्यादा स्कोर बनता हुआ लगभग नजर नहीं आएगा। लेकिन फिर भी यार कैरेबियन पावर है, वेस्ट इंडीज़ की टीम है, काफ़ी लंबे लंबे छक्के मारने के लिए जाने जाते हैं, तो यहाँ से आ, कुछ भी हो सकता है। बाकी 100 से 120 रन के आसपास तो स्कोर बनता हुआ आपको जरूर दिखेगा। तो यहाँ से चेजिंग रिकॉर्ड की बात करें तो जो भी टीम टॉस जीतेगी ना, वो पहले चेज करना पसंद कर सकती है, क्योंकि इस टूर्नामेंट की भी बात करूँ तो यहाँ से तीन मैच के अंदर दो मैच चेजिंग करने वाली टीम ने जीती है और एक मैच पहले बैटिंग करने वाली टीम ने जीती है। वो भी कैसे, क्योंकि उन्होंने बड़ा स्कोर कर दिया, यहाँ से वन वन फिफ्टी रन के आसपास बड़ा स्कोर कर दिया, तभी वो जीत पाई। तो यहाँ से पहली बैटिंग करने वो अगर किसी टीम को जीतना है तो उनको बड़ा स्कोर करना पड़ सकता है, तभी जीत सकती है। बाकी यहाँ से टीम कोकरी को कावालाइज की बात करें तो एक मैच खेली है जहाँ पर वो हार के आ रही है। ब्रेंडन रामडेल आपको ओपनिंग करते हुए दिखेंगे। फर्स्ट क्लास के उनके रिकॉर्ड्स इतने कुछ फर्स्ट क्लास नहीं है, <laughs> ओवरऑल ठीक ठाक रिकॉर्ड, तीन मैच के अंदर पैंसठ रन किए, लेकिन लास्ट मैच की बात करें तो सोलह रन की पारी अच्छी खेली थी। यहाँ से टी टेन में सोलह रन यानी कि बहुत अच्छी अच्छा स्कोर माना जाता है। यहाँ से विकेट विकेट कीपिंग करवा लेते हैं, कभी कभी राइट आर्म मीडियम फास्ट गेंदबाजी भी करवा लेते हैं और राइट हैंडेड बैटिंग भी करवा लेते हैं। तो यहाँ से ऑल इन वन प्लेयर है और काफ़ी अच्छा कभी भी परफॉर्मेंस कर सकते हैं, एज ए प्लेयर लेके जा सकते हैं। बाकी यहाँ से जॉर्डन वार्नर की बात करें तो तीन मैच के अंदर पैंसठ रन है ओवरऑल रिकॉर्ड्स और इक्कीस पॉइंट सड़सठ के एवरेज से। लास्ट मैच की बात करें तो जीरो रन पे आउट हो गए थे। बाकी राइट हैंडेड बैटिंग करवाते हुए नजर आ सकते हैं। तो एज ए प्लेयर थोड़े से यहाँ से रिस्की साबित हो सकते हैं, क्योंकि लास्ट मैच के अंदर परफॉर्मेंस इतना कुछ खास नहीं रहा था। लेकिन एक बात जरा सा नोटिस करके चलिए, क्योंकि यार ओपनिंग करवाई थी बंदा कभी भी बड़ा स्कोर करता हुआ नजर आ सकता है। तो बात करें यहाँ से नवीन बेड़ा बेड़ाइशी की, राइट हैंडेड बैटिंग करवाएंगे plus right arm leg spin गेंदबाजी करवाते हुए नजर आ सकते हैं। तीन मैच के अंदर 191 यानी कि 38 के एवरेज से 191 रन का स्कोर किया हुआ है, दो विकेट्स भी निकाले हुए डोमेस्टिक के अंदर और लास्ट मैच के अंदर भी काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दिया था, 19 रन किए थे बैटिंग से और एक ओवर्स की गेंदबाजी भी की थी। इस बंदे को आप जरा सा नोटिस करके चलेगा क्योंकि काफ़ी अच्छा प्लेयर्स है और कभी भी आपको बैटिंग से और बॉलिंग से दोनों ही से अच्छा परफॉर्मेंस करता हुआ नजर आ सकता है। यहाँ से नवीन बेड़ा से, तो यहाँ से क्या कर सकते हो ना, यहाँ से चार पाँच मेंबर वाली अगर कोई लीग खेल रहे हो या फिर ग्यारह मेंबर वाली जो लीग आती है वो खेल रहे हैं या फिर यहाँ से ग्रैंड लीग वगैरह खेल रहे हो तो इनको जरूर ट्राई करेगा। एज ए प्लेयर आप उनको स्मॉल लीग में भी जरूर लेके जा सकते हो। बाकी हकीम मिचल की बात करूँ तो पाँच रन किए थे लास्ट मैच के अंदर। बाकी ओवरऑल रिकॉर्ड्स उनके काफ़ी अच्छे हैं, इक्कीस पॉइंट इक्कीस की एवरेज से टी ट्वेंटी के अंदर एट्टी फाइव रन किए हुए चार मैचेस के अंदर, तो ओवरऑल काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस है ऑलरेडी और कभी भी अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं। ऐसे हकीम मिचल भी एक अच्छी चॉइस हो सकते हैं। हालांकि कभी कभी ओवर्स भी करवा लेते हैं। चार मैच के अंदर तीन ओवर्स की गेंदबाजी की हुई है जहां पर दो विकेट्स निकाले हुए हैं, तो कभी भी आपको ओवर्स भी करवा सकते हो, साथ में विकेट्स भी निकाल सकते हैं। सेम पोजीशन यहाँ से साहिबा बटू सिंह के काफ़ी अच्छे प्लेयर्स हैं, तैंतीस साढ़े तैंतीस की एवरेज से यहाँ से रन किया हुआ है। चार मैच के अंदर सिक्सटी सेवन रन है, तो इनका ना चार चार मैच के अंदर सिर्फ दो इनिंग में ही बैटिंग आया हुआ है, जहां पर तैंतीस के साढ़े तैंतीस की एवरेज से सिक्सटी सेवन रन किए और तीन विकेट्स भी निकाले। तो लास्ट मैच के अंदर तो ओवर्स नहीं की थी, यहाँ से दोनों ही ने, मिचल ने भी नहीं की थी, यहाँ पर बटू सिंह ने भी नहीं की थी और यहाँ से डेक्स्टर स्विन ने भी नहीं की थी। तो यहाँ से जो भी ये तीनों में से कोई जो भी प्लेयर ओवर्स करवाएगा यहाँ से विकेट लेने का चांसेस उनके पास ज़्यादा रहता है। और तो तीनों ही प्लेयर्स काफ़ी अच्छे हैं, एज ए प्लेयर तीनों को यहाँ से ट्राई कर सकते हो। डेक्स्टर स्विन ने तो लास्ट मैच के अंदर काफ़ी अच्छी बैटिंग कर ली थी, इक्कीस रन का स्कोर कर लिया था, तो ये तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। बाकी जोशुआ जेम्स अच्छी पिक है, लास्ट मैच के अंदर एक विकेट जरूर निकाला था। वैसे उनका एक मैच के अंदर तीन रन थे, ज़्यादा कुछ रिकॉर्ड्स थे नहीं, लेकिन लास्ट मैच के अंदर विकेट निकाल दिए तो काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दिया था यहाँ से। बाकी एंडरसन वहाँ से काफ़ी अच्छी पिक है, अंडर नाइनटीन खेल के आए हुए अभी रिसेंटली, काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस है उनका। साउथ अफ्रीका के सामने उनका पहले अंडर नाइनटीन वनडे हुआ था और इसके बाद वर्ल्ड कप हुआ अंडर नाइनटीन, दोनों ही जगह पर अच्छा परफॉर्मेंस दिया। हालांकि अपनी टीम को जीत तो नहीं दिला पाए, लेकिन यहाँ से परफॉर्मेंस उनका और उनकी तरफ से काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस रहा। ग्यारह मैचेस के अंदर पंद्रह विकेट निकाल चुके हैं ऑलरेडी। लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स गेंदबाज है और कभी भी अच्छा कर सकते हैं, हर एक मैच के अंदर अच्छा परफॉर्मेंस करते हुए नजर आ सकते हैं। बाकी यहाँ से बात करूँ जॉन रस जगह की, right arm off break bowling करवा लेते हैं। लास्ट मैच के अंदर दो विकेट जरूर निकाल देते, दो ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए। बाकी ओवरऑल रिकॉर्ड्स भी ठीक ठाक है, उन्नीस मैच के अंदर सोलह विकेट से टी ट्वेंटी के अंदर, तो as a player important pick होने वाली है। हर एक मैच के अंदर लगभग पूरी ओवर्स करवाते हुए नजर आएंगे यहाँ से जो रस जगेसर right arm off break bowling करवा लेते हैं। बाकी एज ए फिल्टन विलियम्स की बात करें तो राइट आर्म फास्ट गेंदबाजी करवा लेते हैं। डेथ ओवर्स में भी एक आधी गेंदबाजी जरूर कर सकते हैं, लेकिन लास्ट मैच के अंदर सिर्फ एक ओवर्स की गेंदबाजी की थी जहाँ पर दो विकेट निकाल लेते। वैसे ओवरऑल रिकॉर्ड्स काफ़ी अच्छे एक मैच के अंदर उनके विकेट्स तो नहीं, लेकिन छः ओवर्स की गेंदबाजी जरूर की हुई है। ये उनके रिकॉर्ड्स किस तरह के, यहाँ से जो पचास ओवर की जो मैचेस होते हैं ना डोमेस्टिक लेवल की, उस मैचेस के रिकॉर्ड्स हैं उनके अच्छा कर सकते हैं। यहाँ से हर एक मैच के अंदर लगभग पूरी ओवर्स करवा सकते हैं। बाकी अमृत दास ने लास्ट मैच के अंदर एक ओवर्स की थी, विकेट नहीं मिला था और ओवरऑल रिकॉर्ड्स भी उनके ठीक ठाक है। बाकी बेंच की बात करें तो यहाँ से दिनेश रामदीन खेलने चाहिए, I think काफ़ी अच्छे प्लेयर्स है, कभी भी लंबे छक्के मार सकते हैं और वेस्ट इंडीज की तरफ से काफ़ी सारी यहाँ से इंटरनेशनल मैचेस भी खेल चुके हैं। निकोलस एलेक्सिस यहाँ से के जॉन ऑटली, शकील अली, एंडरसन फिलिप्स, यानिक कैरिया और यहाँ से जेरेमी क्रिकशंक। तो इनमें से अगर कोई खेलता है तो इनके स्टेट्स आपको टेलीग्राम में प्रोवाइड करवा लूँगा। तो यार फुल फाइनल टीम के लिए आप टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलिएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने ऑलरेडी लिंक अटैच की है, प्लस आपको कमेंट सेक्शन में भी लिंक अटैच करके दूंगा, दे दूंगा। इनकेस अगर लिंक वर्क ना करे तो आप सीधा सर्च भी कर सकते हो और सर्च करके सीधा हमारी चैनल से जुड़ सकते हो टेलीग्राम में। और बाकी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा भूलिएगा क्योंकि ये टूर्नामेंट पूरी कवर की जाएगी। इसके साथ साथ असम वुमन टी ट्वेंटी चालू है और दो दिन में दो दिन के अंदर अंदर ई सी एल टी टेन बहुत ही जल्द शुरू होने वाला है। तो ये सारे मैचेस की वीडियो आपको जल्दी से जल्दी मिलते रहे, इसके लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रख दें। तो यहाँ से एस एल एस की बात करें तो ये भी अपना पहला मैच हार चुकी थी, लेकिन इनका हारने के पीछे कारण जो है वो है हमारे डकवर्थ लुईस भैया, क्योंकि यार <laughs> इन्हीं के कारण से मैच हार चुके, लेकिन इनके पास चांस था कि मैच यहाँ से विन कर पाते थे। आ, इन्होंने ट्योन वेबस्टर काफ़ी अच्छी प्लेयर है, यहाँ से बैटिंग से बॉलिंग से दोनों ही से अच्छा कर सकते हैं। बैटिंग से उनके रिकॉर्ड्स काफ़ी अच्छे हैं, इवन बॉलिंग से भी लास्ट में लास्ट ओवर में पूरी गेंदबाजी की थी जहाँ पर एक विकेट निकाला था। ये प्लेयर हमारे लिए कैप्टनशिप और वाइस कैप्टनशिप के लिए सही चॉइस होने वाला है यहाँ से टियोन वेबस्टर। बाकी निकोलस सुखदेव सिंह की बात करूँ तो इस प्लेयर का सिलेक्शन काफ़ी कम था, लास्ट मैच में हम उनको लेके गए थे और वन साइड एंड विनिंग करवाने में हमारी काफ़ी हेल्प की थी। यहाँ से सुखदेव सिंह की बात करूँ तो as a player very important रहने वाला है। तिरपन रन की पारी खेली थी लास्ट मैच के अंदर, अपनी टीम को जीत तो नहीं दिला पाए, लेकिन यार उनकी तरफ से उन्होंने काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दिया। लेफ्ट हैंडेड बैटिंग करवा लेते हैं तो हमारे लिए एज ए प्लेयर इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। बाकी खैरोन प्लेयर फॉलार्ड की बात करूँ तो इनके बारे में मैंने मैंने बताया था लास्ट मैच के अंदर कि वो ऊपर से खेल सकते हैं। लास्ट मैच के अंदर ऊपर से आए भी थे और साथ में बैटिंग से तो कुछ नहीं किया था, लेकिन एक ओवर की गेंदबाजी करते हुए एक विकेट जरूर निकाल दिया था। लेकिन इनका कैसा है ना कि रेगुलर गेंदबाजी करवाते नहीं है, ये कभी गेंदबाजी करवा लेते हैं जब टीम को ज़रूरत होती है या फिर यहाँ से कुछ नया करना होता है, गेंदबाजी में कुछ डिफरेंस करना होता है, तभी एक आधी ओवर्स डाल सकते हैं। यहाँ से खैरोन पोलार्ड रेगुलर बेसिस पर गेंदबाजी नहीं करते, लेकिन बैटिंग से ऊपर आए थे तो अभी हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। इवन कैप्टनशिप और वाइस कैप्टनशिप भी दे सकते हैं उनको, आ, क्योंकि लास्ट मैच के अंदर ओपनिंग खेले थे, वन डाउन खेले थे इसके लिए। बाकी Daniel Williams last overall record उनके काफ़ी अच्छे, एक मैच इसके अंदर उनतीस रन है, लेकिन लास्ट मैच के अंदर जीरो रन का स्कोर किया था, तो यहाँ से थोड़े से रिस्की हो सकते हैं। जस्टिन जगेसर, देखो यहाँ से दो दो जगह सर है, कंफ्यूजन नहीं होना। यहाँ से जस्टिन जगेसर है और यहाँ से सामने वाली टीम के पास हमारे पास आ, कौन सा जगह सर है, यहाँ से जॉन रस जगेसर, तो दोनों के बीच में कंफ्यूजन नहीं होना है क्योंकि हमें इनको जस्टिन जगेसर को as a player small league के अंदर अवॉइड करके जाना है। बाकी under nineteen world world cup और sorry under nineteen one day अभी जस्ट खेले दो हज़ार इक्कीस में, जहाँ पर आ, दो मैच के अंदर पाँच रन का स्कोर किया था और रेगुलर बेसिस पर गेंद खेले नहीं थे। राइट हैंडेड बैटिंग करवा लेते हैं। बाकी यहाँ से केशोन ढिल्लोन तो ये भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं हो सकते क्योंकि यार लास्ट मैच के अंदर ओवर्स नहीं की, बाकी ओवर्स करवाएंगे तो यहाँ से विकेट लेने के उनके चांसेस काफ़ी ज़्यादा रहते हैं। बाकी Rishad Harris last match last match के अंदर थोड़ी सी यहाँ से धुलाई हो गई थी उनके और थर्टी फोर रन दे दिए थे दो मैचेस के अंदर, लेकिन ओवरऑल रिकॉर्ड्स काफ़ी अच्छे, दो मैच मैच के अंदर छः विकेट्स है, तो एक बार फिर से इनके इनके ऊपर आप रिस्क जरूर ले सकते हो, एज ए प्लेयर ट्राई कर सकते हो। बात करते हैं यहाँ से शिवा शंकर की, आठ मैच के अंदर दस विकेट्स है, एज ए प्लेयर इंपॉर्टेंट हो सकता है। अंडर नाइनटीन वनडे 2022 में खेला हुआ है, यानी कि रिसेंटली जो अफ्रीका के सामने और यहाँ से अंडर नाइनटीन वर्ल्ड कप हुआ वहाँ पे खेल के आठ मैचेस के अंदर दस विकेट निकाले हुए, तो एज ए प्लेयर इंपॉर्टेंट हो सकता है। लेकिन लास्ट मैच के अंदर एक ही ओवर्स की गेंदबाजी की थी, ओवर्स दो करवाएगा तो यहाँ से विकेट लेने का चांसेस जरूर रहता है। राइट हैंडेड बैटिंग करवाएगा plus right arm medium fast गेंदबाजी करवाएगा। यहाँ से बात करते हैं मार्लोन रिचार्ड्स की, तो नौ मैच के अंदर बारह विकेट से राइट हैंडेड बैटिंग करवा लेते, राइट आर्म मीडियम फास्ट गेंदबाजी करवा लेते। लास्ट मैच के अंदर दो ओवर्स की पूरी गेंदबाजी की थी, हालांकि विकेट्स तो उनको नहीं मिला था, लेकिन ओवर्स काफ़ी अच्छी करवा ली थी। यहाँ से लिस्ट है कि उनके रिकॉर्ड से, और इनको आप एज ए प्लेयर रिस्क की तौर पर उनको ट्राई कर सकते हो, क्योंकि यार बंदे के पास क्षमता है विकेट्स लेने की और कभी भी आपको विकेट लेता हुआ नजर आ सकता है। तो यहाँ से रिकी जय जयपॉल की बात करो तो चार मैच के अंदर दस विकेट्स निकाले हुए फर्स्ट क्लास में, लेकिन लास्ट मैच के अंदर दो ओवर्स की गेंदबाजी की थी, विकेट्स नहीं मिला था। तो ये दोनों ही बॉलर्स को आपको थोड़ा सा यहाँ से नोटिस करके चलना है। यहाँ से जयपॉल और यहाँ से मार, मार्लन रिचार्ड्स, क्योंकि दोनों ही बॉलर्स काफ़ी अच्छे हैं और कभी भी विकेट्स निकाल सकते हैं। वसंत सिंह लास्ट मैच के अंदर ओवर्स नहीं की थी, लेकिन ओवरऑल रिकॉर्ड्स काफ़ी अच्छे, दो मैच के अंदर चार विकेट निकाले हुए हैं। और बाकी बेंच की बात करते हैं, यहाँ से जबारी मिल्स, एवार्ड निकोलसन, यहाँ से ब्रायन चार्ल्स और एरिक गार्सिया। तो इनके बाद भी अगर कोई खेलता है तो इनके स्टेट्स आपको टेलीग्राम में जरूर प्रोवाइड करवा दूंगा, तो टेलीग्राम से ढूंढना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो अभी अब देख लेते हैं हमारी फैंटेसी टीम कौन सी रह सकती है, कौन से प्लेयर को हम लेके जा रहे हैं, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से अवॉइड करके जा सकते हैं। तो यहाँ से विकेट कीपिंग सेक्शन की बात करें तो यहाँ से बी रामडायल को लेके जाएंगे। आ, बाकी यहाँ से दिनेश रामदीन अगर खेलते तो उनको तो लेके जाएंगे। बाकी बैटिंग सेक्शन की बात करें तो यहाँ से वेबस्टर है, यहाँ से सुखदेव सिंह और यहाँ से बटो सिंह को पिक किया हुआ है। आ, बाकी चॉइस जो भी है सारी मैंने ऑलरेडी वीडियो के अंदर मेंशन कर दी है। ऑलराउंडर सेक्शन की बात करते हैं, यहाँ से खैरन पोलार्ड को लिया है, यहाँ से मैंने एंडरसन महासे और यहाँ से जे जेम्स को लिया है, लेकिन मैं यहाँ से जे जेम्स की जगह पर रिचार्ड करन के साथ भी जा सकता हूँ। बाकी बॉलिंग सेक्शन की बात करूँ तो जगेसर, यहाँ से पी विलियम्स, यहाँ से हैरिस को एक बार वापस मौका दिया है, माइनस टू पॉइंट है, लेकिन फिर भी एक होप है इनके ऊपर, एक एक्सेप्टेशन है, तो इनके ऊपर ट्राई कर, कर दिया है। बाकी डी स्विन के साथ जाऊँगा। आप अगर यहाँ से आर हैरिस या फिर यहाँ से डी स्विन के साथ जाना ना चाहो तो यहाँ से जेम्स के जा, साथ जा सकते हो। बाकी यार टीम कुछ इस तरह से रह, रह सकती है। कैप्टन हमारे रहेंगे वेबस्टर और वाइस कैप्टन हमारे पोलार्ड रहने वाले हैं। आ, लेकिन इसमें भी आपको काफ़ी सारे चेंजेस दिखेंगे फाइनल लाइनअप के बाद। तो फाइनल लाइनअप के बाद फाइनल टीम के लिए टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलिएगा। नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक अटैच कर दिया, इनकेस अगर लिंक वर्क ना करे तो आप टेलीग्राम में जाके सर्च भी कर सकते हो FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च कर सकते हो at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा, सिंपली उसे ज्वाइन कर लेना है। तो यहाँ पर अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को आप लाइक और शेयर जरूर कर सकते हो। बाकी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि आगे आने वाले और अच्छे मैचेस के वीडियो आपको जल्दी से जल्दी मिलते रहे। तो हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आप पूरा वीडियो देखते रहो, अच्छा एनालिसिस करते रहो, अच्छी टीम बनाते रहो, अच्छी विनिंग करते रहो और यूट्यूब चैनल और टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलिएगा। बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।